नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रोजगार विद अभी। दोस्तों, आज हम Ganga nadi tantra के बारे में उल्लेख करने जा रहे हैं। किसके बारे में? Ganga nadi tantra के बारे में। दोस्तों, Ganga nadi tantra की बात करें तो सबसे पहले सतोपंथ हिमनद से, किस जगह से? सतोपंथ हिमनद के पास से एक जलधारा निकलती है जिसका नाम है विष्णु जलधारा। क्या नाम है? विष्णु जलधारा या विष्णु प्रयाग जलधारा। और यहीं पर एक और जलधारा आकर मिलती है जिसका नाम है धौली गंगा। क्या नाम है? धौली गंगा। दोस्तों, कौन कौन सी जलधाराएँ बताई? विष्णु जलधारा यानी कि विष्णु गंगा और धौली गंगा। कहाँ से निकलती हैं? सतोपंथ हिमनद से। दोस्तों, सतोपंथ हिमनद से निकलने के बाद ये दोनों नदियां, यहाँ से ये कौन सी आई? विष्णु गंगा, और ये कौन सी आई? धौली गंगा। ये दोनों नदियां मिल जाती हैं। कौन कौन सी? विष्णु और धौली। जिस जगह मिलती हैं उस जगह का नाम है विष्णु प्रयाग। क्या नाम है दोस्तों? विष्णु प्रयाग। तो ये नदी आकर कहाँ पर मिली? विष्णु प्रयाग में। कहाँ पर मिली? विष्णु प्रयाग में। कौन कौन सी नदी? विष्णु गंगा और धौली गंगा। यहाँ जब ये मिलती हैं तब इनका नाम हो जाता है अलकनंदा। क्या हो जाता है? अलकनंदा। दोस्तों, हमारे पास दो जलधाराएं थी, एक थी धौली गंगा और एक थी विष्णु गंगा। ये दोनों कहाँ पर मिली? विष्णु प्रयाग में। और अब इनका नाम क्या हो गया है? अलकनंदा। क्या हो गया है? अलकनंदा। दोस्तों, विष्णु प्रयाग के निकट मिलती हैं और उस जगह का नाम है जोशी मठ। क्या नाम है? जोशी मठ। तो कभी-कभी दोस्तों कह देता है प्रश्न में, या तो जोशी मठ होगा ऑप्शन में या फिर क्या होगा? विष्णु प्रयाग। उसके बाद दोस्तों ये नदी अलकनंदा नाम से आगे बहती हुई जाती है और नंद प्रयाग पर पहुंचती है। कहाँ पर? नंद प्रयाग पर। नंद प्रयाग पर एक और नदी आकर मिलती है जिसका नाम है नंदाकिनी। क्या नाम है? नंदाकिनी। नंदाकिनी नदी त्रिशूल हिमनद से निकलती है। कहाँ से निकलती है? त्रिशूल हिमनद से। दोस्तों यहाँ पर ये नदी नंदाकिनी किस में मिली है? अलकनंदा में। किस में मिली है? अलकनंदा में। दोस्तों उसके बाद ये नदी अलकनंदा नाम से आगे बहती है। किस नाम से? अलकनंदा ही नाम से। तो दोस्तों यहाँ पर एक शहर स्थित है जिसका नाम है बद्रीनाथ। क्या नाम है? बद्रीनाथ। बद्रीनाथ किस नदी के किनारे है? अलकनंदा नदी के किनारे है। किस नदी के किनारे? अलकनंदा नदी के किनारे। दोस्तों उसके बाद कर्णप्रयाग पर जब ये अलकनंदा पहुंच जाती है, कहाँ पर? कर्णप्रयाग पर, तब इसमें एक नदी और आकर मिलती है जिसका नाम है पिंडार। क्या नाम है? पिंडार नदी। दोस्तों तो वहां पर कौन कौन सी नदियां मिल रही हैं? अलकनंदा और कर्णप्रयाग।
इसके बाद ये नदी अलकनंदा नाम से आगे बहती है और रुद्रप्रयाग पहुँच जाती है। किस नाम से आगे बहती है? अलकनंदा नाम से आगे बहती है और कहाँ पहुँच जाती है? रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग में एक नदी और आकर मिलती है, इसका नाम है मंदाकिनी। क्या नाम है? मंदाकिनी। और मंदाकिनी नदी के किनारे स्थित है केदारनाथ। क्या स्थित है दोस्तों? केदारनाथ। मंदाकिनी मिलने के बाद भी इस नदी का नाम रहता है अलकनंदा। क्या रहता है? अलकनंदा। अलकनंदा नाम से ये आगे बहती है और देवप्रयाग तक पहुँच जाती है। कहाँ तक पहुँच जाती है? देवप्रयाग तक। तो दोस्तों अभी तक हमने जो देखा उसे रिकॉल करने का टाइम है। सबसे पहली बात कि ये नदी निकली कहाँ से? सतोपंथ हिमनद से। कहाँ से निकली? सतोपंथ हिमनद से। किस नाम से? विष्णु गंगा नाम से या फिर अलकनंदा नाम से। और इसमें एक नदी मिली, इसका नाम है धौली गंगा। धौली गंगा कहाँ से निकल रही है दोस्तों? तो धौली गंगा का उद्गम स्रोत है माना हिमनद। क्या है? माना हिमनद। उसके बाद ये अलकनंदा आगे बहेगी और नंदप्रयाग में जाकर एक नदी मिलेगी जिसका नाम है नंदाकिनी। नंदाकिनी कहाँ से निकल रही है? त्रिशूल हिमनद से। कहाँ से? त्रिशूल हिमनद से। दोस्तों उसके बाद इसमें एक और नदी आकर मिलेगी जिसका नाम है पिंडार नदी। क्या नाम है? पिंडार नदी। और ये कहाँ पर मिल जाएगी? कर्णप्रयाग में। कहाँ पर? कर्णप्रयाग में। कौन सी नदी में? अलकनंदा नदी में। कौन सी नदी में दोस्तों? अलकनंदा नदी में। उसके बाद रुद्रप्रयाग पहुंचेगी। रुद्रप्रयाग में कौन सी नदी आकर मिलेगी? मंदाकिनी। और मंदाकिनी के बाद ये नदी आगे बह बहती हुई चली जाएगी मिलने के बाद अलकनंदा नाम से। और देवप्रयाग में एक नदी आकर मिलेगी जिसका नाम है भागीरथी। क्या नाम है? भागीरथी। दोस्तों भागीरथी की बात करें तो भागीरथी का उद्गम होता है गंगोत्री हिमनद से। कहाँ से होता है? गंगोत्री हिमनद से। और इसमें एक नदी आकर मिलती है, इसका नाम है भीलंगाना। क्या नाम है? भीलंगाना। और इसी नदी के किनारे यानी कि इन दोनों नदियों के संगम पर एक विश्व प्रसिद्ध बांध स्थित है जिसका नाम है टेहरी बांध। क्या है? टेहरी बांध। तो दोस्तों भागीरथी और अलकनंदा कहाँ पर मिली? देवप्रयाग में। कहाँ पर मिली? देवप्रयाग में। कौन कौन सी? भागीरथी और अलकनंदा। दोस्तों जब ये दोनों नदियाँ देवप्रयाग में मिल जाती हैं, कहाँ पर? देवप्रयाग में मिल जाती हैं, तब इन नदियों का नाम हो जाता है गंगा नदी। क्या हो जाता है? गंगा नदी। उसके बाद ये नदी आगे बहते हुए ऋषिकेश में प्रवेश करती है। कहाँ पर प्रवेश करती है? ऋषिकेश में। और ऋषिकेश के पास जाकर हरिद्वार, ऋषिकेश के बाद कहाँ जाकर? हरिद्वार में जाकर ये नदी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है। यानी कि ऋषिकेश तक लगभग कहाँ बह रही थी ये? पहाड़ी क्षेत्रों में। और जब हरिद्वार पहुंची तब ये नदी कैसे क्षेत्र में आ गई? मैदानी क्षेत्र में। तो दोस्तों अगर हम इस वीडियो की मैप देखें, अगर यानी कि इस मैप में देखें तो हमें दिखाई दे रहा है कि इसमें कई तरीके से नदियां आकर मिल रही हैं, जैसे धौली गंगा, नंदाकिनी, पिंडार नदी, मंदाकिनी नदी, भीलंगाना नदी, यानी कि और ये भागीरथी और ये स्वयं एक अलकनंदा। और उसके बाद इसका सभी का जब संगम हो जाता है देवप्रयाग में, तब इसका नाम होता है गंगा नदी। क्या होता है? गंगा नदी।
तो दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए कि गंगा नदी किस राज्य से उद्गमित होती है तो वह राज्य है उत्तराखंड राज्य। कहाँ है? उत्तराखंड राज्य। हमने जितने भी यहाँ पर ये पॉइंट देखे हैं, यानी कि मिलन वाले और ये सब, ये सब कहाँ पर हैं? उत्तराखंड में। यानी कि हमने यहाँ से यहाँ तक जो कुछ भी देखा है वो सुना है, वो किस राज्य का है? उत्तराखंड राज्य का। दोस्तों, अब चलते हैं गंगा नदी के और विस्तार की ओर। दोस्तों, उसके बाद गंगा नदी की बात करें तो गंगा नदी में, यानी कि ये गंगा नदी बह रही है और इस तरीके से बात करें तो ये कौन सा तट हो गया इसका? बाएँ हाथ पर, और ये वाला कौन सा हो गया? सीधा हाथ। तो दोस्तों, बाएँ हाथ पर मिलने वाली नदियाँ कौन-कौन सी हैं उनके बारे में हम जान लेते हैं। दोस्तों, सबसे पहले इसमें एक नदी आकर मिलती है जिसका नाम है रामगंगा नदी। क्या नाम है? रामगंगा नदी। रामगंगा नदी की बात करें दोस्तों तो रामगंगा नदी नैनीताल के पास से निकलती है। कहाँ से निकलती है? नैनीताल के पास से। और नैनीताल के पास एक पहाड़ी है जिसका नाम है गैरीसण पहाड़ी। क्या नाम है? गैरीसण पहाड़ी। तो यहाँ से कौन सी नदी निकल रही है? रामगंगा नदी। रामगंगा नदी की बात करें तो रामगंगा नदी पर ही स्थित है आपका जिम कार्बेट नेशनल पार्क। कौन सा पार्क है? Jim Corbett national park. कौन सी नदी पर है? रामगंगा नदी पर। तो दोस्तों, रामगंगा नदी पर कौन सा पार्क स्थित है आपका? उसका नाम है जिम कार्बेट नेशनल पार्क। और जिम कार्बेट नेशनल पार्क से होकर कौन सी नदी बह रही है? रामगंगा। और यहाँ पर दो प्रमुख शहर भी स्थित हैं उत्तर प्रदेश के, जिसका नाम है मुरादाबाद और बरेली। क्या नाम है? मुरादाबाद और बरेली। दोस्तों, रामगंगा नदी उत्तर प्रदेश के कन्नौज के समीप, उत्तर प्रदेश के कन्नौज शहर के समीप गंगा नदी से मिल जाती है। कहाँ पर मिलती है? कन्नौज के समीप। कौन सी नदी से? गंगा नदी। दोस्तों, कन्नौज के निकट रामगंगा मिलने के बाद गंगा नदी आगे बहती हुई निकल जाती है और वाराणसी के पास, यानी कि वाराणसी के पास इसमें एक नदी आकर मिलती है जिसका नाम है गोमती नदी। क्या नाम है? गोमती नदी। अगर दोस्तों गोमती नदी की बात करें तो इसका उद्गम पीलीभीत जिला से होता है। कहाँ से होता है? दोस्तों, गोमती नदी का उद्गम पीलीभीत जिले से होता है। कहाँ से होता है? पीलीभीत जिले से। पीलीभीत जिले में एक जगह है गोमत ताल। कौन सी है? गोमत ताल या फिर फुलहर झील के पास से। कहाँ से? गोमत ताल या फुलहर झील के पास से एक नदी निकलती है जिसका नाम है गोमती नदी। क्या नाम है? गोमती नदी। दोस्तों, गोमती नदी की बात करें तो गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है लखनऊ और जौनपुर। कौन से शहर बसे हुए हैं? लखनऊ और जौनपुर। दोस्तों, गोमती नदी की बात करें तो गोमती नदी वाराणसी से थोड़ा आगे, वाराणसी से थोड़ा आगे गाजीपुर के पास, कहाँ पर? गाजीपुर के पास और वाराणसी के मध्य में गंगा नदी में मिल जाती है।
कहाँ पर मिलती है? गाजीपुर के पास। दोस्तों देखते हैं अब अगली नदी की ओर। तो हमारी अगली प्रमुख नदी है, इसका नाम है शारदा नदी। क्या नाम है? शारदा नदी, यानी कि ये किसकी सहायक नदी है? घाघरा की। किसकी? घाघरा की। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं हम शारदा नदी की, क्योंकि ये थोड़ी बड़ी सहायक है किसकी? घाघरा नदी की। दोस्तों शारदा नदी जो है वह नेपाल के मिलाम हिमनद से निकलती है। कहाँ से निकलती है? नेपाल के मिलाम हिमनद से निकलती है। दोस्तों इसके बाद शारदा नदी उत्तर प्रदेश में बहती है। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में बहती है और बाराबंकी के निकट जाकर ये घाघरा नदी में मिल जाती है। दोस्तों कहाँ पर? बाराबंकी और बहराइच जिले के मध्य जाकर ये कहाँ पर मिल जाती है? घाघरा नदी में। और घाघरा नदी इसके बाद आगे बहते हुए, घाघरा नदी आगे बहते हुए बलिया छपरा के पास जाकर, बलिया छपरा के पास जाकर मिल जाती है गंगा नदी से। किससे? गंगा नदी से। दोस्तों घाघरा की बात करें तो इसकी अन्य सहायक नदी भी है, जैसे सरयू नदी। क्या नाम है? सरयू नदी। साथ ही इसकी एक और सहायक नदी है, इसका नाम है राप्ती नदी। क्या नाम है? राप्ती नदी। तो दोस्तों अभी तक हमने जो देखा उसे दोबारा रिकॉल कर लेते हैं। सबसे पहले हमने देखा रामगंगा नदी। रामगंगा नदी कहाँ से निकल रही है? नैनीताल के निकट गैरेश्वर पहाड़ी से, और कन्नौज में जाकर गंगा नदी में मिल जा रही है। उसके बाद हमारी कौन सी निकली? गोमती नदी। गा से गोमती और मिल कहाँ पर रही है? गाजीपुर में, यानी कि वाराणसी के निकट एक जगह है, क्या है? गाजीपुर जिला। और गाजीपुर में ये नदी किससे जाकर मिल जा रही है? गंगा नदी से। तो गोमती नदी के किनारे क्या बसा है? उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ और जौनपुर शहर। उसके बाद दोस्तों हमने देखा कि एक प्रमुख नदी है, इसका नाम है घाघरा नदी। क्या नाम है? घाघरा नदी। घाघरा नदी की बात बात करें तो दोस्तों ये निकलती है मापचा तुंग हिमानी से। कहाँ से निकलती है? मापचा तुंग हिमानी से। लेकिन ये नदी कुछ आगे बहने के बाद बलिया छपरा के पास मिल जाती है। किसमें? गंगा नदी में। किसमें? गंगा नदी में। दोस्तों अगर इसी की बात जब हम नदी की कर रहे थे तब इसकी एक सहायक नदी भी बताई थी मैंने, क्या थी? शारदा नदी। और शारदा नदी कहाँ से निकलती है? मिलाम हिमनद से। कहाँ से निकलती है? मिलाम हिमनद नेपाल से। और ये किसके पास जाकर? बहराइच और बाराबंकी के मध्य में जाकर मिल जाती है किससे? घाघरा नदी से। इसकी और सहायक नदी कौन सी है? सरयू नदी और राप्ती नदी। कौन सी है? सरयू और राप्ती। चलेगा दोस्तों, देखते हैं अब अगली नदी। दोस्तों अगली नदी की बात करें तो यह है गंडक नदी। कौन सी नदी है? गंडक नदी। गंडक नदी की बात करें तो ये नेपाल से निकलती है। कहाँ से निकलती है? नेपाल से निकलती है। और गंडक नदी पटना के समीप एक जगह है सोनपुर। कौन सी है? सोनपुर। सोनपुर का मेला बहुत मशहूर है।
और सोनपुर के पास यानी कि पटना जिले में गंडक नदी मिल जाती है। किससे? गंगा से। कहाँ पर? सोनपुर के पास। कौन सी नदी है? गंडक नदी। कौन सी नदी है दोस्तों? गंडक नदी। कहाँ पर मिल रही है दोस्तों ये? पटना के पास। दोस्तों देखते हैं अब अगली नदी की ओर। हमारी अगली नदी है, इसका नाम है दोस्तों बूढ़ी गंडक। क्या नाम है? बूढ़ी गंडक। दोस्तों बूढ़ी गंडक नदी की बात करें तो इसका उद्गम भी कहाँ पर होता है? नेपाल में होता है। कहाँ पर होता है? नेपाल में। और नेपाल से ये निकलने के बाद मुंगेर, बिहार में एक जगह है मुंगेर, और मुंगेर को ही अपनी राजधानी किसने बनाया था? मीर कासिम ने। किसने? मीर कासिम ने। तो ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है मुंगेर? बूढ़ी गंडक। बूढ़ी गंडक मुंगेर नदी में आकर मिल जाती, सॉरी, बूढ़ी गंडक मुंगेर नामक स्थान पर आकर गंगा नदी में मिल जाती है। ठीक है, बूढ़ी गंडक मुंगेर नामक स्थान पर आकर कौन सी जगह मिलती है? गंगा नदी में। बूढ़ी गंडक की एक सहायक नदी है, इसका नाम है बागमती। क्या नाम है? बागमती। और बागमती नदी के किनारे स्थित है नेपाल की राजधानी काठमांडू। कहा क्या है बागमती नदी के किनारे? नेपाल की राजधानी काठमांडू। दोस्तों चलते हैं अगली नदी की ओर। दोस्तों इसके बाद इसमें एक नदी आकर मिलती है जिसका नाम है कोसी नदी। क्या नाम है? कोसी नदी। दोस्तों कोसी को बिहार का शोक भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बिहार का शोक। कोसी एक पूर्ववर्ती नदी का उदाहरण है। क्या है? पूर्ववर्ती नदी का उदाहरण है। दोस्तों इसकी बात करें तो इसमें एक धारा मिलती है सनकोसी और तुमरकोसी। क्या कौन कौन सी मिलती है? सनकोसी और तुमरकोसी। दरअसल दोस्तों कोसी की बात करें तो इसमें सात जलधाराएं मिलती हैं। कितनी? सात। इस कारण से इसका नाम सप्तकोसी भी है। क्या नाम है इसका नाम? सप्तकोसी। तो दोस्तों कोसी नदी में सात जलधाराएं मिली, जिसके कारण इसका नाम क्या हो गया? सप्तकोसी। और यहाँ पर दो प्रमुख जलधाराएं हैं जिनका नाम है सनकोसी, तुमरकोसी और एक तीसरी है अरुण कोसी। तो इन्हीं तीनों के संगम से ये नदी आगे बहती है जिसका नाम है कोसी नदी। क्या नाम है? कोसी नदी। तो दोस्तों का से कोसी और का से कुर्सेला। तो कोसी नदी बिहार के कुर्सेला में जाकर मिल जाती है गंगा नदी से। किससे मिल जाती है? गंगा नदी से। दोस्तों उसके बाद एक और नदी आकर इसमें मिलती है जो कि अंतिम नदी भी है, उस नदी का नाम है महानंदा नदी। क्या नाम है? महानंदा नदी। दोस्तों महानंदा नदी नवाबगंज के पास जाकर गंगा नदी में मिल जाती है। कहाँ पर? नवाबगंज के पास जाकर। दोस्तों इसके बाद की अगर हम बात करें तो इसमें राजमहल की पहाड़ी से, यानी कि राजमहल की पहाड़ी के निकट से इसके दो भाग हो जाते हैं। किसके? इसी जगह के, इस नदी के दो भाग हो जाते हैं। कहाँ पर? राजमहल पहाड़ी के निकट से।
दोस्तों, यहाँ पर राजमहल है और राजमहल के पास से इसके दो भाग हो जाते हैं। एक नदी इस तरफ को बह जाती है और जबकि दूसरी इस तरफ। इस तरफ से आकर एक नदी मिलती है, इसका नाम है जमुना यानी कि ब्रह्मपुत्रा। और दूसरी नदी मिलती है मेघना, और मेघना नाम के बाद ये आगे बहते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। कहाँ पर? बंगाल की खाड़ी में। चलेगा दोस्तों, चलते हैं अगले यानी कि दूसरी और प्रमुख नदियों की ओर। दोस्तों, गंगा नदी की बात करें तो इसकी और प्रमुख नदियों में यानी कि अब हम चल रहे हैं इसके दाहिने ओर। दाहिने ओर की बात करें तो यहाँ से कुछ प्रमुख नदियाँ हैं जो इसमें मिलती हैं। दोस्तों, सबसे पहली नदी का नाम है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, उस नदी का नाम है यमुना नदी। क्या नाम है? यमुना नदी। दोस्तों, आपको यमुना दिखाई दे रही होगी, ये नदी है, ये है गंगा। कौन सी है? गंगा। और दोस्तों, ये है यमुना नदी। कौन सी है? यमुना नदी। तो यमुना नदी भी गंगा नदी के ठीक बराबर आपको, क्योंकि यहाँ पर और यहाँ पर दोनों में कुछ थोड़ा सा ही अंतर है और एक ही उद्गम स्रोत पर लगभग हैं। तो यमुना नदी निकलती है, इस जगह का नाम है बंदरपुंछ हिमनद। क्या नाम है? बंदरपुंछ हिमनद। दोस्तों, अगर इसका पूछा जाए दूसरी जगह अगर इसका नाम आता है तो वो है यमुनोत्री हिमनद। क्या है? यमुनोत्री हिमनद। दोस्तों, यमुना नदी गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है। क्या है? सबसे बड़ी सहायक नदी है। दोस्तों, यमुना नदी किसकी सबसे बड़ी सहायक नदी है? गंगा की। और इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी होने के कारण इसमें कई और भी नदियाँ आकर मिलती हैं। किसमें? यमुना नदी में। दोस्तों, सबसे पहले यमुना नदी को देख लेते हैं। यमुना नदी की बात किनारे ही, यमुना नदी के किनारे हमारा दिल्ली शहर भी स्थित है। क्या है? दिल्ली यानी कि राजधानी हमारी स्थित है। कौन से शहर के किनारे? यमुना नदी के किनारे। यमुना नदी में आकर एक नदी मिलती है दिल्ली के आसपास ही, जिसका नाम है हिंडन नदी। क्या नाम है? हिंडन नदी। कौन सी नदी में मिल रही है आकर? ये यमुना नदी में। दोस्तों, उसके बाद इसमें एक इटावा के पास आकर नदी मिलती है जिसका नाम है चंबल नदी। क्या नाम है? चंबल नदी। तो दोस्तों, सबसे पहले देख लेते हैं चंबल नदी के लिए। दोस्तों, आपको इस मैप में ये नदी दिखाई दे रही होगी, यमुना की सहायक नदी, इसका नाम है चंबल नदी। क्या नाम है? चंबल नदी। चंबल नदी पर ही आकर मिल रही है खारी नदी, मेज नदी और बनास नदी। कौन कौन सी? खारी, मेज और बनास। इसी चंबल नदी के किनारे स्थित है कोटा शहर। कौन सा स्थित है? कोटा शहर। दोस्तों, ये जो चंबल नदी है ये मध्य प्रदेश के महू में जानपावा पहाड़ी से निकल रही है। कहाँ से निकल रही है? मध्य प्रदेश के महू के जानपावा पहाड़ी से।
दोस्तों, ये नदी इटावा के पास जाकर यमुना नदी में मिल जाती है। कहाँ पर? इटावा के पास जाकर। दोस्तों, अगर इस नदी की बात करें तो इसकी एक सहायक नदी है पार्वती नदी, काली सिंध नदी, गंभीर नदी और क्षिप्रा नदी। तो दोस्तों, अगर हम यहाँ पर बात करें क्षिप्रा नदी की, किसकी? क्षिप्रा नदी की। क्षिप्रा नदी के किनारे ही भारत का एक प्रमुख शहर स्थित है जिसका नाम है उज्जैन शहर। कौन सा है? उज्जैन शहर। दोस्तों, उसके बाद एक नदी और आकर मिलती है यमुना नदी में, उस नदी का नाम है सिंध नदी। क्या नाम है दोस्तों? सिंध नदी। सिंध नदी थोड़ी छोटी नदी है और ये इटावा और हमीरपुर के मध्य में आकर मिल जाती है। किससे? यमुना नदी से। दोस्तों, उसके बाद बेतवा नदी इसमें मिलती है। कौन सी नदी? बेतवा। और बेतवा नदी मध्य प्रदेश के रायसेन जिले से निकलती है। कहाँ से निकलती है? मध्य प्रदेश के रायसेन जिले से। और पर्वत है विंध्य पर्वत। कौन सा है? विंध्य पर्वत। और ये नदी हमीरपुर के पास जाकर यमुना में मिल जाती है। कहाँ पर जाकर मिल जाती है? हमीरपुर के पास। दोस्तों, एक और प्रमुख सहायक नदी है, इसका नाम है केन नदी। क्या नाम है? केन नदी। दोस्तों, केन नदी मध्य प्रदेश के सतना प्रदेश से, सतना जिले से निकलती है। कहाँ से निकलती है? मध्य प्रदेश के सतना जिले से। और ये कैमूर की पहाड़ियों से निकलती है। कहाँ से निकलती है? कैमूर की पहाड़ियों से। और बांदा के निकट जाकर ये यमुना नदी में मिल जाती है। कहाँ पर? बांदा के निकट जाकर किसमें मिलती है? यमुना नदी में। इसके बाद यमुना नदी इलाहाबाद के निकट जाकर, यमुना नदी इलाहाबाद के निकट जाकर गंगा नदी में मिल जाती है। किसमें? इलाहाबाद के निकट जाकर गंगा नदी में मिल जाती है। चलिएगा दोस्तों, अब देखते हैं इसके दूसरे वाले हिस्से के मैप। दोस्तों, अब तक हमने पीछा वाला देखा, यानी कि यमुना नदी के बारे में पढ़ रहे थे, और यमुना नदी की हमने कुछ सहायक नदियाँ देखी जिसमें चंबल, सिंध, बेतवा और केन थी। दोस्तों, साथ ही हमने कुछ प्रमुख नदियाँ और भी देखी, जैसे क्षिप्रा, गंभीर, बनास, टोंस। अब हम चलते हैं कुछ और नदियों की ओर, जैसे गंगा नदी की एक सहायक नदी है टोंस। क्या नाम है? सहायक नदी कौन सी है? टोंस। और ये मेजा, मेजा जगह है इलाहाबाद जिले में। कहाँ पर? इलाहाबाद जिले में। मेजा के पास जाकर ये नदी मिल जाती है किसमें? गंगा नदी में। दोस्तों, उसके बाद एक प्रमुख नदी है रिहंद नदी और सोन नदी। कौन सी? रिहंद और सोन नदी। सोन नदी की बात करें तो सोन नदी अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। कहाँ से निकलती है? अमरकंटक की पहाड़ी से। और अमरकंटक की पहाड़ी कहाँ पर है? मैकाल पर्वत पर। कहाँ पर है? मैकाल पर्वत पर। तो वहाँ से ये सोन नदी निकलती है। और सोन नदी लगभग सात सौ चौरासी किलोमीटर बहते हुए पटना के समीप जाकर गंगा नदी में मिल जाती है। कहाँ पर? पटना के समीप जाकर। सोन नदी की ही एक सहायक नदी है रिहंद नदी। कौन सी है? रिहंद नदी। दोस्तों, उसके बाद ये नदी यानी कि गंगा नदी की हम बात कर रहे हैं तो गंगा नदी राजमहल के पास जाकर यानी कि पश्चिम बंगाल में जाकर दो भागों में बट जाती है। एक का नाम है हुगली नदी और दूसरा भागीरथी, और उसके बाद ये पद्मा नाम से आगे बहती है। हुगली नदी में एक नदी आकर मिलती है, इसका नाम है दामोदर नदी। कौन सी नदी है? दामोदर नदी। दामोदर की एक सहायक नदी, इसका नाम है बराकर नदी। क्या नाम है? बराकर नदी। बराकर को बंगाल का शोक कहा जाता है। बराकर नदी को क्या कहा जाता है? बंगाल का शोक। दोस्तों उसके बाद यानी कि अगर हम बात करें पद्मा नदी की, तो पद्मा नदी में एक नदी आकर मिलती है, इसका नाम है जमुना यानी कि ब्रह्मपुत्रा। और ब्रह्मपुत्रा में आगे आकर मिलती है एक मेघना नदी। कौन सी? मेघना नदी। और मेघना नदी के बाद ये नदी जाकर कहाँ पर गिर जा, गिर जाती है? बंगाल की खाड़ी में, और सुंदरबन डेल्टे का निर्माण करती है। किसका निर्माण करती है? सुंदरबन डेल्टा का। दोस्तों अब जरा इस वीडियो को फिर दोबारा सही से देखते हैं। इस तरीके से आपको ये एक मैप दिखाई दे रहा होगा। इस मैप में हमें दिख रहा है कि ये नदी निकल रही है, हरिद्वार से होते हुए आ रही है गंगा नदी, और बिजनौर, ब्रजघाट, कछला, फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर, इलाहाबाद, वाराणसी, पटना होते हुए, नवाबगंज होते हुए ये कहाँ पर एंटर कर जा रही है? बांग्लादेश में। दोस्तों अब हम बात करते हैं गंगा नदी की और उन सभी नदियों की जो हमने पढ़ी, इनकी लंबाइयों के बारे में। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं गंगा नदी के बारे में। किसके? गंगा नदी के बारे में। गंगा नदी की बात करें तो गंगा नदी की दोस्तों गंगा नदी की बात करें तो सबसे पहले जान लेते हैं कि गंगा नदी की कुल लंबाई कितनी है। तो दोस्तों गंगा नदी की लंबाई है 2525 किलोमीटर। कितनी है? 2525 किलोमीटर, जिसमें से इसकी लंबाई 110 किलोमीटर है उत्तराखंड में। उत्तराखंड में दोस्तों कितनी है? 110 किलोमीटर। उसके बाद 1450 किलोमीटर ये बहती है उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर? 1450 किलोमीटर उत्तर प्रदेश में, जबकि बिहार में इसकी लंबाई है 445 किलोमीटर। उसके बाद दोस्तों ये पश्चिम बंगाल में 520 किलोमीटर बहती है। पश्चिम बंगाल में कितनी? 520। तो जरा देख लेते हैं गंगा नदी की कुल लंबाई कितनी है? 2525 किलोमीटर। उत्तराखंड में इसकी लंबाई 110 किलोमीटर, उत्तर प्रदेश में इसकी लंबाई 1450 किलोमीटर, बिहार में इसकी लंबाई 445 किलोमीटर और पश्चिम बंगाल में इसकी लंबाई 520 किलोमीटर। अगर गंगा नदी की बात करें यानी कि गंगा द्रोणी की, तो गंगा नदी तंत्र में आठ लाख आठ दशमलव छः लाख वर्ग किलोमीटर पर गंगा नदी अपवाह क्षेत्र को प्रवाहित करती है। गंगा नदी सागर द्वीप के पास जाकर मिल जाती है बंगाल की खाड़ी में। दोस्तों तो गंगा नदी की अगर आपसे कुल लंबाई पूछी जाए तो कितनी है? 2525 किलोमीटर। कितनी है? 2525 किलोमीटर। दोस्तों अब जान लेते हैं यमुना नदी की कुल लंबाई कितनी है। दोस्तों यमुना नदी की लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई है तेरह सौ छिहत्तर किलोमीटर। कितनी है? तेरह सौ छिहत्तर किलोमीटर। और गंगा नदी कहाँ पर जाकर मिलती है? गंगा और यमुना कहाँ पर मिल रही हैं? प्रयागराज में। कहाँ पर मिल रही हैं? प्रयागराज में। दोस्तों आपको मैप पर ये दिखाई दे रही होगी, ये नदी है गंगा और ये कौन सी है? यमुना। और ये कहाँ पर जाकर मिल गई? प्रयागराज में। तो दोस्तों गंगा और यमुना कहाँ पर मिलती हैं? प्रयागराज में। गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? यमुना नदी। कौन सी है? यमुना नदी। यमुना नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? चंबल नदी। कौन सी है? चंबल नदी। दोस्तों चंबल नदी कहाँ से निकलती है? मऊ की जान पावा पहाड़ी से। और इसकी लंबाई कितनी है? 960 किलोमीटर। कितनी है? 960 किलोमीटर। दोस्तों बेतवा नदी कहाँ से निकलती है? बेतवा नदी निकलती है मध्य प्रदेश के विंध्य पर्वत से और इसकी लंबाई है 480 किलोमीटर। कितनी है? 480 किलोमीटर। दोस्तों केन नदी कहाँ से निकलती है? केन नदी निकलती है दोस्तों कैमूर की पहाड़ियों से। कहाँ से? कैमूर की पहाड़ियों से, सतना मध्य प्रदेश से। और इसकी लंबाई है कुल 427 किलोमीटर। और ये कहाँ पर मिल जाती है? बांदा में जाकर यमुना नदी से। और यमुना नदी फिर कहाँ पर मिल जाती है? आपने देखा प्रयागराज में और गंगा नदी दोनों एक दूसरे से मिल जाती हैं और इसे संगम कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर एक और नदी मिलती है, इसका नाम है सरस्वती, जो कि अब लुप्त हो चुकी है। दोस्तों उसके बाद कौन सी नदी मिलती है इसमें? टोंस नदी। कौन सी नदी मिलती है? टोंस नदी। और टोंस नदी कहाँ पर मिलती है जाकर? मेजा इलाहाबाद में। कहाँ पर? मेजा तहसील इलाहाबाद में। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होगी कि एक नदी आई रामगंगा, और रामगंगा नदी कहाँ से निकलती है? नैनीताल के समीप गैरीसण पहाड़ी से। और रामगंगा की कुल लंबाई कितनी है दोस्तों? पाँच सौ छियानवे किलोमीटर। कितनी है? पाँच सौ छियानवे किलोमीटर। उसके बाद दोस्तों इसमें एक नदी आकर मिलती है जिसका नाम है गोमती नदी। कौन सी नदी है? गोमती नदी। मैंने बताया कि गोमती नदी कहाँ से निकलती है दोस्तों? गोमतताल से। और गोमती नदी की कुल लंबाई कितनी है? 900 किलोमीटर। कितनी है? 900 किलोमीटर। कहाँ पर जाकर ये गंगा में मिल जाती है? गाजीपुर के पास जाकर। दोस्तों उसके बाद हम बात करें तो यहाँ पर एक नदी मिलती है घाघरा नदी। कौन सी नदी मिलती है दोस्तों? घाघरा नदी। घाघरा नदी के बारे में हम लोगों ने दोस्तों अभी डिस्कस किया था कि इसकी एक सहायक नदी कौन सी है? शारदा नदी। शारदा कहाँ से निकलती है? मिलाम हिमनद से। शारदा कहाँ से निकलती है दोस्तों? मिलाम हिमनद से। और मिलाम हिमनद के बाद शारदा की लंबाई कुल कितनी है? 350 किलोमीटर। जबकि घाघरा कहाँ से निकलती है? घाघरा निकलती है मापचा तुंग हिमानी से। घाघरा कहाँ से निकलती है? मापचा तुंग हिमानी से। और छपरा के निकट जाकर ये किसमें मिल जाती है? गंगा में। तो घाघरा की कितनी लंबाई है? एक हज़ार अस्सी किलोमीटर। घाघरा की कितनी लंबाई है दोस्तों? एक हज़ार अस्सी किलोमीटर। उसके बाद दोस्तों कौन सी नदी मिलती है? तो वो नदी है टोंस, सोन नदी। कौन सी नदी है दोस्तों?
सोन नदी। सोन नदी दोस्तों कहाँ से निकलती है? तो सोन नदी निकलती है दोस्तों अमरकंटक की पहाड़ियों से, और ये पटना के समीप जाकर, कहाँ पर? पटना के समीप जाकर मिल जाती है गंगा नदी से। तो सोन नदी की कुल लंबाई कितनी है दोस्तों? तो सोन नदी की लंबाई अगर आपसे पूछी जाए तो वो है सात सौ चौरासी किलोमीटर। कितनी है? सात सौ चौरासी किलोमीटर। उसके बाद दोस्तों इसमें कौन सी नदी आकर मिली? उसका नाम है गंडक नदी। कौन सी है? गंडक नदी। तो दोस्तों गंडक नदी कहाँ से मिल रही है दोस्त आकर? तो गंडक नदी सबसे पहले निकलती है बृहत हिमालय से। कहाँ से निकलती है? बृहत हिमालय से। और ये कहाँ पर मिल जाती है? पटना के समीप आकर। कहाँ पर? पटना के समीप सोनपुर में ही। और अभी मैंने बताया था कि सोनपुर का प्रसिद्ध मेला भी गंडक नदी के किनारे लगता है। तो इस नदी की कुल लंबाई कितनी है? 630 किलोमीटर। कितनी है? 630 किलोमीटर। उसके बाद दोस्तों एक नदी आकर मिलती है, कौन सी? बूढ़ी गंडक। कौन सी है? बूढ़ी गंडक। और बूढ़ी गंडक कहाँ पर मिलती है? मुंगेर में आकर। कहाँ पर मिलती है? मुंगेर में आकर। और ये कहाँ से निकलती है? नेपाल से। और इसकी लंबाई है लगभग 700 किलोमीटर। कितनी है? 700 किलोमीटर। उसके बाद दोस्तों एक नदी आकर मिलती है, इसका नाम है कोसी। क्या नाम है? कोसी। मैंने बताया इसमें कितनी जलधाराएं हैं? सात जलधाराएं हैं, जिनमें से प्रमुख कौन सी हैं? अरुण कोसी, तुमर कोसी और सन कोसी। तो कोसी कहाँ से निकलती है? कोसी नदी दोस्तों गोसाईनाथ शिखर से निकलती है। कहाँ से? गोसाईनाथ शिखर तिब्बत से। और दोस्तों ये कोसी नदी गंगा नदी में भागलपुर के समीप जाकर मिल जाती है। कहाँ पर? भागलपुर के समीप। और जगह कौन सा है? मैंने बताया था कुर्सेला। स्थान कौन सा है? कुर्सेला के निकट जाकर। उसके बाद एक नदी आकर मिलती है दोस्तों इसमें महानंदा। कौन सी? महानंदा। और महानंदा नदी दार्जिलिंग की पहाड़ियों से निकलती है, नवाबगंज फरक्का के पास आकर इसमें मिल जाती है। दोस्तों उसके बाद मैंने बताया था कि ये नदी राजमहल की पहाड़ियों से अलग हो जाती है। कहाँ से? राजमहल की पहाड़ियों से। जिसके बाद ये नदी पद्मा नाम से आगे बहती है। किस नाम से? पद्मा नाम से आगे बहती है। और इसमें एक नदी आकर मिलती है जमुना, और उसके बाद कौन सी मिलती है? मेघना। और मेघना नाम के साथ ये नदी कहाँ पर जाकर गिरती है? सागर द्वीप के पास जाकर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। उसके बाद दोस्तों अगर बात करें तो इस नदी की एक और सहायक नदी थी जो कि जब ये हुगली नाम से बहती है तब वह है दामोदर नदी। कौन सी है? दामोदर नदी। दामोदर नदी की एक सहायक नदी है जिसका नाम मैंने बताया था बराकर नदी। क्या नाम है? बराकर नदी। दामोदर को बंगाल का शोक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बंगाल का शोक कहा जाता है। दोस्तों दामोदर नदी की बात करें तो दामोदर नदी की कुल लंबाई है पाँच सौ बानवे किलोमीटर। कितनी है? पाँच सौ बानवे किलोमीटर। और ये छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। कहाँ से निकलती है? छोटा नागपुर के पठार से ये नदी निकलती है। तो दोस्तों हमने गंगा नदी के बारे में इस नदी तंत्र में डिस्कस किया। अगर आपको गंगा नदी में फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों जितना भी था हमने गंगा नदी के बारे में सब कुछ डिस्कस कर लिया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप चाहें कोई सा भी एग्जाम देने जा रहे हों, आपका गंगा नदी से संबंधित कोई भी प्रश्न गलत नहीं होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आपसे मुलाकात होगी अगले नई वीडियो के साथ, नई ज्योग्राफी के नदियों के साथ, क्योंकि अभी हमारी प्रायद्वीपीय नदियाँ बची हुई हैं। तो प्रायद्वीपीय नदियों की वीडियो आपके लिए बहुत जल्द मिल जाएगी। तब तक के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, क्योंकि जिससे ये जानकारी अधिक से अधिक लोगों के पास भी पहुंच सके। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।